आप अगर गधे के ऊपर लकीरें डाल दें तो वो जेबरा नहीं बन जाता, वो गधा गधा ही रहता है। तो इसलिए
Pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan ट्रोल होने का कोई मौका नहीं छोड़ते हैं। Imran Khan एक बार फिर से सोशल मीडिया पर छा गए हैं। उनका एक बयान अब वायरल हो रहा है जिस पर लोग उनकी खिल्लियां उड़ा रहे हैं। दरअसल एक इंटरव्यू के दौरान Imran Khan ने खुद को गधा कह डाला। वीडियो में Imran Khan ब्रिटेन में गुजारे अपने समय को याद कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मैं ब्रिटिश समाज का हिस्सा था, लेकिन मैंने उसे कभी स्वीकार नहीं किया। वो मेरा स्वागत करते हैं, इसके बावजूद मैंने कभी उसे अपना घर नहीं माना क्योंकि मैं पाकिस्तानी था। उन्होंने आगे कहा कि मैं जो मर्जी कर लूं, मैं अंग्रेज तो बन नहीं सकता। आप अगर गधे के ऊपर लकीरें डाल दें तो वो जेबरा नहीं बन जाता, गधा गधा ही रहता है।
बड़ा उस सोसाइटी का हिस्सा भी था मैं, और बड़ा welcome भी किया, और बड़े कम ब्रिटिश सोसाइटी के अंदर लोगों को इस तरह एक्सेप्ट करते हैं। लेकिन मैंने कभी उसको अपना घर नहीं समझा, क्योंकि मैं पाकिस्तानी था। जो मर्जी मैं कर लूँ, मैं अंग्रेज तो बन नहीं सकता। आप अगर गधे के ऊपर लकीरें डाल दें तो वो जेबरा नहीं बन जाता, वो गधा गधा ही रहता है। तो इसलिए आप अगर गधे के ऊपर लकीरें डाल दें तो वो जेबरा नहीं बन जाता, वो गधा गधा ही रहता है। तो इसलिए आप अगर गधे के ऊपर लकीरें डाल दें तो वो जेबरा नहीं बन जाता, वो गधा गधा ही रहता है। तो
ये वीडियो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। लोग Imran Khan के इस बयान पर उन्हें ट्रोल कर रहे हैं। कुछ का कहना है कि इमरान पहली बार सच्चे लग रहे हैं। एक यूजर ने तो ये तक कह डाला कि इमरान ने खुद की सच्चाई कबूल कर ली है। हालांकि ये पहला मौका नहीं है जब Imran Khan ने गलत बयान दिया हो। इससे पहले भी वो ऐसे बयान देते आए हैं। Imran Khan ने इससे पहले ओसामा बिन लादेन को शहीद बता दिया था, जिसके बाद उनकी काफी आलोचना हुई थी। इसके पहले उन्होंने रेप की घटनाओं पर आपत्तिजनक बयान भी दिए थे। Imran Khan ने Pakistan पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो जरदारी की आलोचना करते हुए उन्हें बिलावल साहिबा कह दिया था। रेप की घटनाओं पर उन्होंने रेप की घटनाओं को कम करने के लिए समाज की महिलाओं को आगे आकर पर्दा प्रथा को बढ़ावा देने की सलाह तक दे डाली थी। हाल ही में Imran Khan के खिलाफ पाकिस्तानी संसद में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था। काफी बवाल के बाद उन्हें प्रधानमंत्री की कुर्सी छोड़नी पड़ी थी, जिसके बाद शहबाज शरीफ को Pakistan का नया प्रधानमंत्री बनाया गया। दूसरी तरफ Pakistan की सियासत में वीडियो वॉर छिड़ने जा रहा है। पाकिस्तानी मीडिया के मुताबिक पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan के 7 से 8 वीडियो किसी भी वक्त लीक हो सकते हैं। इमरान खुद मान चुके हैं कि उनके कुछ वीडियो सामने आने वाले हैं और ये उनकी इमेज तबाह करने की साजिश है। बताया जा रहा है कि इनमें से 3 बेहद आपत्तिजनक हैं और इन्हें शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। खान के चीफ ऑफ स्टाफ और चीफ एडवाइजर शहबाज गिल ने कहा था कि मेरी सभी से गुजारिश है कि Imran Khan के वीडियो लीक या जारी नहीं किए जाएं, इससे बहुत तबाही होगी। खैर, ये 7 से 8 वीडियो तो जब लीक होंगे तब होंगे, लेकिन Imran Khan ने खुद की तुलना गधे से करके एक बार फिर सोशल मीडिया में हंगामा मचा दिया है और लोगों को उनको ट्रोल करने का एक और मौका दे दिया है। इस पूरे वीडियो पर आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और IBC24 के YouTube channel Khabar Bebak को जरूर सब्सक्राइब करें। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।